आज हम simple kurti cutting बनाना सीखेंगे। वैसे नाम इसका सिंपल कुर्ती है, लेकिन अगर हम इसमें छोटी छोटी चीज़ों का ध्यान नहीं रखते हैं तो इसका फिटिंग मुश्किल में आ जाता है। किसी भी साइज़ में कुर्ती कटिंग बनाते समय कौन सी चीज़ों का ध्यान रखना है, वो सारी बातें इस वीडियो में डिटेल्स में बताई है, ताकि आपके मन में कोई भी डाउट ना रहे और आपकी कुर्ती बहुत अच्छे से फिटिंग में आए। और उन बातों को समझने के लिए वीडियो को बिना स्किप किए आपको लास्ट तक देखना है। तो चलिए शुरुआत करते हैं। यहाँ पर मैं जिस साइज़ का कुर्ती कटिंग करने जा रही हूँ, उनका मैंने पूरा बॉडी के ऊपर नाप लेकर यहाँ पर लिख दिया है। अगर आपको नहीं पता बॉडी के ऊपर नाप किस तरह से लिया जाता है तो उसकी लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी, वो वीडियो ज़रूर देखिएगा।
नमस्ते, मैं हूं उज्ज्वला और स्वागत करती हूं आप सभी का हमारा हिंदी चैनल creative fashion में। यहां पर आप सिलाई से जुड़े सभी वीडियोस फ्री में देख सकते हो। उसके लिए बस यहां दिखाए गए सब्सक्राइब के बटन पर क्लिक कीजिएगा और साथ ही में ये बेल बटन दबाइएगा ताकि हर एक वीडियो की सूचना आपको मिलती रहे।
तो उसके लिए मैंने यहाँ पर सवा दो मीटर कॉटन का कपड़ा लिया है। आपकी अगर लंबाई ज़्यादा है कुर्ती की तो आपको ढाई मीटर कपड़ा भी लग सकता है। तो यहाँ पर मैंने इसको लेंथ वाइज मतलब लंबाई में फोल्ड किया है। नॉर्मली कपड़े की चौड़ाई 42 या 44 इंच होगी। चौड़ाई में कपड़ा खींचते हो तो वो उसमें खिंचाव रहता है और लंबाई में अगर आप खींचोगे तो इसमें खिंचाव बिल्कुल भी नहीं रहता। तो कुर्ती की लंबाई हम कपड़े की लंबाई में डालेंगे और कुर्ती की जो चौड़ाई के नाप है वो हम कपड़े की चौड़ाई में डालेंगे। तो उसको मैंने इस तरह से फोल्ड करके लिया। अब खोली वाली साइड मैंने अपनी तरफ कर ली है और वहाँ से मुझे हिप का चौथा हिस्सा अधिक उसमें ढाई इंच मिलाना है। जैसा कि मेरा हिप साइज 41 इंच है, उसका चौथा भाग हो गया सवा दस इंच, उसमें मैंने ढाई इंच मिलाया तो हो गया पौने तेरह इंच। तो मैंने यहाँ पर पौने तेरह इंच पर मार्क किया है। अब ऊपर के दो लेयर्स हमें पकड़ने हैं और इसको इस तरह से फोल्ड करके लेना है। तो इस तरीके से फोल्ड करने से हमारा कपड़ा वेस्ट नहीं होता। अब यहाँ से कपड़ा ऊपर नीचे है तो सीधी लाइन खींच दी और कपड़े को सीधा कट कर दिया। अब यहाँ पर हम लंबाई का नाप डालेंगे। तो मेरी जो लंबाई है कुर्ती की तैयार वो 42 इंच है, उसमें आधा इंच ऊपर की तरफ शोल्डर जोड़ने को जाएगा तो मैंने 42.5 मतलब साढ़े बयालीस इंच पर मार्क किया। अब उसके नीचे हमें कुर्ती को बॉटम में यानी मोरी फोल्ड करने के लिए दो इंच छोड़ना है। आप डेढ़ इंच भी छोड़ सकते हो। तो मैंने यहाँ पर दो इंच पे मार्क किया और यहाँ से लाइन बना दी। अब हमें कुर्ती के लिए जितना कपड़ा चाहिए लंबाई में वो भी मिल गया और चौड़ाई में जितना कपड़ा चाहिए वो भी मिल गया। अब ये जो बचा हुआ कपड़ा है यहाँ पर हम स्लीव्स का कटिंग करेंगे। तो यहाँ पर हमारे थ्री फोर स्लीव्स या फुल लेंथ स्लीव्स भी आराम से निकल जाएंगे। और नीचे की तरफ देखो ये जो कपड़ा बचा है यहाँ पर ये फोल्ड है, तो फोल्ड वाली साइड हमेशा नीचे की तरफ रखिएगा ताकि ये अखंड कपड़ा रहे। अब मैं इसको साइड में रख देती हूँ।
और इस कपड़े को हम लेते हैं कटिंग के लिए। तो देखिए ये इस तरह से हमारा कपड़ा रहेगा। अब हम इस ओर नाप डालेंगे। तो ये है खुली वाली साइड और ये है बंद वाली साइड। तो बंद वाली साइड की ओर से हमें नाप डालने हैं। सबसे पहले ऊपर की तरफ हमें आधा सा एक इंच छोड़ना है। तो ये क्यों छोड़ना है ये मैं आपको बाद में बताऊंगी। अब सबसे पहले बॉडी के ऊपर जो मैंने शोल्डर्स का नाप लिया था वो आया था मेरा चौदह इंच, उसका आधा होता है सात इंच। अब उसमें सिलाई मार्जिन का भी मिलाना है तो मैंने साढ़े सात इंच पर यहाँ पर मार्क कर दिया। अब यहाँ पर मैंने साढ़े सात इंच शोल्डर लिया है तो Armhole का नाप भी मैं साढ़े सात इंच लूँगी और ये नाप हमें इस लाइन से लेना है। तो ये जो फॉर्मूला है, जितना शोल्डर उतना ही Armhole, ये बहुत अच्छे से काम करता है। अगर आपको नहीं पता आपका Armhole का नाप कहाँ पर डालना है तो आप ये फॉर्मूला यूज़ कीजिए, जितना शोल्डर लिया है उतना ही Armhole लेना है। अब हम डालेंगे कमर की लंबाई का नाप। तो उसके लिए मैंने Armhole के पॉइंट के नीचे टेप को पकड़ा है। अब यहाँ पर अगर आपका स्मॉल साइज है, मतलब आपका फुल बस्ट का नाप 30 इंच से लेके 34 इंच तक है, तो आप यहाँ पर कमर की लंबाई का नाप 7 इंच पर डालिएगा। अगर आपका फुल बस्ट 34 इंच के आगे है, मतलब 35 इंच या उससे ज़्यादा है, तो आप यहाँ पर कमर की लंबाई का नाप साढ़े सात इंच पर डालिए। तो हमारा फुल बस्ट 38 इंच है, इसलिए मैंने साढ़े सात इंच पर नाप डाला है। अब ये कमर की लंबाई का जो पॉइंट आया है उसी के नीचे टेप को पकड़ना है और सभी साइज के लिए आप यहाँ पर सात इंच पर मार्क कर दीजिएगा। तो ये होगा हमारा स्लिट लेंथ, मतलब हिप लेंथ का मार्क। तो ये आया है मेरा 22 इंच पर। ये आप अपने अकॉर्डिंग ऊपर या नीचे रख सकते हो या आपके चॉइस के ऊपर डिपेंड करता है। तो मेरा 22 इंच पर आया है। अब ये जो सारे पॉइंट्स है यहाँ पर हम लाइंस बना देंगे। तो यहाँ पर हमारे तीन लाइंस बने हैं। सबसे ऊपर वाली चेस्ट लाइन है, उसके नीचे वेस्ट लाइन और उसके नीचे स्लिट लाइन मतलब हिप लाइन होगी। अब हम यहाँ पर एक सीधी लाइन बना देंगे, ये हमारी Armhole की लाइन होगी। अब देखिए यहाँ इस लाइन के नीचे हमें शोल्डर स्लोप का मार्किंग करना है। तो ये देखिए यहाँ पर मैंने टेप को रखा। तो यहाँ पर हमारा नॉर्मल साइज है, इसीलिए मैं पौना इंच पर यानी पॉइंट सेवन फाइव इंच पर शोल्डर स्लोप का मार्किंग कर रही हूँ। अगर आपका स्मॉल साइज है तो आप आधा इंच पर कीजिएगा और अगर आपका हेवी साइज है तो आप एक इंच पर मार्क कीजिएगा। अब लेते हैं गले की चौड़ाई। यहाँ पर बहुत सारे लोग कंफ्यूज होते हैं कि कितनी ले। तो देखिए आपका जितना भी चेस्ट साइज है उसका बारहवां भाग कीजिएगा। तो मेरा 36 चेस्ट है तो उसका बारहवां भाग हो गया तीन इंच, तो मैंने तीन इंच पे मार्क कर दिया। उसी तरह से आपको भी अपने चेस्ट साइज के अकॉर्डिंग मार्क करना है। अब ये गले का पॉइंट और ये शोल्डर स्लोप का पॉइंट को जोड़ देंगे।
अब देखो यहाँ पर शोल्डर स्लोप के पॉइंट के ऊपर टेप को रखना है और नीचे की तरफ जितना भी Armhole है उसका आधा करना है और यहाँ पर एक पॉइंट दे देना है। अब इस पॉइंट के ऊपर आधा इंच हम अंदर की तरफ लेंगे, तो ये सभी साइज के लिए आप आधा इंच रख सकते हो। उसके बाद हम यहाँ पर इस तरह से शेप देंगे और यहाँ नीचे की तरफ इस तरह से गोलाई देंगे, तो ये हमारा फ्रंट Armhole यानी आगे के मुड्ढे का शेप रहेगा। तो देखिए यहाँ से इस ओर से हमें लगभग पौना इंच तिरछे में रखना है, तो इस तरह से आप यहाँ पर शेप दे सकते हो। अब हम क्या करेंगे, आगे का गला रखेंगे। आगे का गला मैं यहाँ पर रख रही हूँ सात इंच, तो ये आप अपने चॉइस अनुसार कम ज़्यादा रख सकते हो। अब यहाँ पर गले की चौड़ाई मैं तीन इंच रख रही हूँ क्योंकि ऊपर की तरफ भी मैंने उतनी ही रखी है। और यहाँ से हम बॉक्स बना के गोलाई दे देते हैं। तो आप यहाँ पर जो चाहे शेप दे सकते हो, मैंने राउंड शेप रखा है। अब ये है हमारी चेस्ट लाइन और इसके ऊपर हम हमारे चेस्ट का नाप डालेंगे। तो मेरा जो चेस्ट साइज है वो 36 इंच है, जो बॉडी के ऊपर नाप कर आया है। तो इसमें हमें लूजिंग डालना होता है ताकि हमारी जो कुर्ती है वो पहनने में कंफर्टेबल रहे। तो तीन इंच का लूजिंग मैंने 36 में डाल दिया, तो हो गया मेरा 39 इंच। अब 39 इंच का चौथा भाग करेंगे क्योंकि ये कपड़ा चार फोल्ड में होता है। तो चौथा भाग करने पर आ गया पौने दस इंच, तो मैंने यहाँ पर पौने दस इंच पर मार्क कर दिया। अब ये चेस्ट का मार्क करने के बाद यहाँ पर Armhole की गोलाई फिक्स हो गई। अब हम इसको नापते हैं, तो यहाँ से मैं इसको नापूंगी। तो देखिए बॉडी के ऊपर जब मैंने गोलाई में मेरा Armhole नापा था तो वो आ गया था सत्रह इंच, उसका आधा होता है साढ़े आठ इंच, तो ये मेरा बराबर से साढ़े आठ इंच आ रहा है। अगर आपको लगता है कि ये Armhole राउंड यहाँ पर हमारा ज़्यादा आ रहा है तो आप इसे कम भी कर सकते हो। तो आपको क्या करना है, बस ऊपर की तरफ से इस तरह से लाइन बनानी है जिससे आपका जो Armhole राउंड है वो कम हो जाएगा। तो मतलब कि अगर आपका Armhole राउंड साढ़े सोलह इंच है तो आप इस तरह से ऊपर से लाइन बनाओगे तो यहाँ से आपका ये बराबर से साढ़े सोलह का आधा सवा आठ इंच हो जाएगा। और अगर आपका लगता है कि आपका Armhole राउंड बड़ा है और ज़्यादा है तो आप इस तरह से नीचे की तरफ से लाइन बना के Armhole राउंड नाप सकते हो। तो हमारा ये बीच का बिल्कुल सही है, तो ये ऊपर के और नीचे की लाइन को मैं मिटा देती हूँ। अब हम यहाँ से पीछे के Armhole का यानी पीछे के मुड्ढे का शेप देंगे। तो बस यहाँ से हमें इस तरह से गोलाई देनी है। तो ये हो गया हमारा पीछे का Armhole। अब हम यहाँ पर इसे नापेंगे जिस तरह से फ्रंट का नापा था। तो Armhole राउंड हमारा सत्रह इंच है, तो हमें ये चाहिए साढ़े आठ इंच। तो देखिए यहाँ पर ऊपर की तरफ ये साढ़े आठ इंच आ रहा है, तो इसे हमें बढ़ाना पड़ेगा इस और, तो हमें जितना भी बढ़ाना है उतना ही हमें इस और भी बढ़ाना है। तो यहाँ पर देखो ये आधा इंच से ऊपर एक पॉइंट इतना हमें बढ़ाना होगा और इस और भी उतना ही बढ़ाना होगा। तो आपका आधा इंच भी आ सकता है, क्वार्टर इंच भी आ सकता है या फिर एक इंच भी आ सकता है। जितना भी आपका ऊपर की तरफ चढ़ रहा है Armhole का नाप, उतना आपको दोनों गले की साइड में भी और Armhole की साइड में भी चढ़ा कर रखना है। तो ये दोनों सेम हो गए।
तो यहाँ पर आपको समझ में आ गया होगा, पीछे का Armhole हमारा आधा से पौना इंच ऊपर की तरफ चढ़कर कटता है। अब पीछे के गले का नाप हम यहाँ टॉप पॉइंट से पकड़ेंगे। तो मैं यहाँ पर ढाई इंच पर मार्क कर रही हूँ, आप तीन इंच तक रख सकते हो। अगर आपको पीछे का गला डीप रखना है तो उसका वीडियो अलग से अपलोड किया हुआ है डीप नेक कुर्ती का, वो ज़रूर देखिएगा, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। अब हमें टक्स पॉइंट का नाप निकालना है तो उसकी भी एक छोटी सी ट्रिक है। इस Armhole लाइन के नीचे तीन इंच हमें मार्क करना है, तो ये सभी साइज के लिए आप तीन इंच नीचे मार्क कर दीजिएगा, बिल्कुल परफेक्टली आपका टक्स पॉइंट निकल आएगा। तो ये तीन इंच मैंने नीचे मार्क किया। अब मैं यहाँ पर एक लाइन बनाऊंगी। अब ये जो लाइन बनी है ना, इस लाइन के ऊपर हम हमारे फुल बस्ट का नाप डालेंगे। तो जैसे कि फुल बस्ट मेरा अड़तीस इंच है तो उसमें लूजिंग मिलाने की ज़रूरत नहीं होती है। तो अड़तीस का चौथा भाग करेंगे और साढ़े नौ इंच पर मैंने यहाँ पर मार्क किया। अगर आपको लूजिंग ही चाहिए तो आप बस क्वार्टर इंच लूजिंग डालिएगा, उससे ज़्यादा लूजिंग डालने की ज़रूरत नहीं। अब ये चेस्ट पॉइंट और फुल बस्ट का पॉइंट, दोनों पॉइंट हम स्केल के ऊपर इस तरह से पकड़ेंगे। ये दोनों पॉइंट स्केल के ऊपर हमने रखे हैं। अब देखो यहाँ पर हम कमर का यानी वेस्ट का नाप डालेंगे। तो कमर है हमारी बत्तीस इंच, उसमें तीन इंच का लूजिंग जाएगा तो पैंतीस इंच हो गया। और पैंतीस इंच का चौथा भाग करेंगे तो हो गया पौने नौ इंच। तो मैंने यहाँ पर पौने नौ इंच पर मार्क किया। अब यहाँ पर देखिए ये जो पॉइंट है ना कमर का, वो अंदर की तरफ कितना जा रहा है, मतलब ये दो पॉइंट को हमने स्केल के ऊपर रखा और ये कमर का पॉइंट उस लाइन में नहीं आ रहा, वो अंदर की तरफ जा रहा है। तो ये यहाँ पर कम से कम आधा से पौना इंच अंदर की तरफ जा रहा है, तो इतना ठीक है। लेकिन अगर आपकी कमर की गोलाई कम है, मतलब आपकी कमर छोटी है, तो ऐसे में आपका ये पॉइंट अंदर की तरफ चला जाएगा। जैसे कि मान लीजिए आपकी कमर तीस इंच है, उसमें लूजिंग डालकर यहाँ पर ये सवा आठ इंच पर मार्क आएगा। तो ये जो पॉइंट है कमर का, ये आपका एक इंच से भी ज़्यादा अंदर की तरफ जा रहा है। अब ये जो सवा इंच अंदर की तरफ जा रहा है आपका कमर का पॉइंट, अब ये आप फुल बस्ट के पॉइंट को जोड़ेंगे तो प्रॉब्लम क्या होगी मैं आपको बताती हूँ। तो सबसे पहले हम ये लाइन बनाएंगे और फिर दूसरा पॉइंट हमारा जो रियल आया है अभी नाप के अकॉर्डिंग, उस पॉइंट को मैं जोड़ दूंगी। तो ये मैंने जोड़ दिया। अब ये वाला पॉइंट तो बिल्कुल सही है, लेकिन जो अंदर की तरफ जा रहा है, अगर आपकी कमर छोटी है तो अंदर की तरफ पॉइंट जाएगा, तो आपकी लाइन इस तरह से आएगी। अब ऐसी लाइन खींचने से प्रॉब्लम क्या होगी मैं आपको बताती हूँ। तो ऑलरेडी आपका फुल बस्ट हेवी है क्योंकि आपकी कमर छोटी है, तो फुल बस्ट के लिए यहाँ पर कपड़ा नहीं बचता, क्योंकि देखिए यहाँ से सिलाई जाएगी तो यहाँ पर ये बहुत टाइट होता है और फुल बस्ट के यहाँ पर अच्छा फिटिंग नहीं आता है। तो ऐसे में हमें क्या करना है, तो अगर आपकी कमर छोटी है, कमर की गोलाई कम है, तो ऐसे में आप यहाँ पर डार्ट लीजिएगा। तो यहाँ पर डार्ट लेने से आपका जो बस्ट साइज़ है, जो हेवी है, वो बहुत अच्छे से फिटिंग में बैठता है। और कमर में अपने आप डार्ट के लिए एक इंच कपड़ा हम बाहर की तरफ रखते हैं, तो इससे आपकी लाइन भी बाहर की तरफ बनी रहेगी और फिटिंग भी अच्छा आएगा।
अब ये अंदर की लाइन है, इसे मैं मिटा देती हूँ। और अगर आपको डार्ट की कुर्ती सीखनी है तो मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। अब इस लाइन के ऊपर हम हमारी हिप की गोलाई का नाप डालेंगे। जैसे कि हिप की गोलाई मेरी 41 इंच है, उसमें हम सिर्फ एक इंच का ही लूजिंग डालेंगे तो हो गया 42 इंच। और 42 इंच का चौथा भाग होता है साढ़े दस इंच, तो मैंने यहाँ पर साढ़े दस इंच पर मार्क कर दिया। अब हम यहाँ पर सिलाई मार्जिन रखेंगे बाहर की तरफ। तो जैसे कि चेस्ट लाइन के बाहर डेढ़ इंच रखा, फुल बस्ट के लाइन के बाहर डेढ़ इंच रखा, कमर के यानी वेस्ट लाइन के बाहर डेढ़ इंच रखा। लेकिन जो हिप लाइन यानी स्लिट लाइन है, जहाँ से हमारे चाक जोड़ेंगे, वहाँ पर मैंने सिर्फ एक इंच रखा है। अगर आप यहाँ पर गुम पाइपिंग वगैरह लगाना चाहते हो तो दो इंच रख सकते हो। अब ये सारे पॉइंट्स हम यहाँ पर जोड़ देंगे। अब उसके बाद हम स्लिट पॉइंट के नीचे इस तरह से तिरछे में नीचे की तरफ एक लाइन बनाएंगे जो हमारे घेरे की लाइन होगी। अब यहाँ पर देखो हमने एक इंच छोड़ा है, तो जितना हमने यहाँ पर एक इंच मार्जिन छोड़ा है उतना ही मार्जिन हम नीचे की तरफ छोड़ेंगे एक इंच, और उन दोनों पॉइंट को हम जोड़ देंगे। तो जितना स्लिट लाइन के बाहर आपने मार्जिन छोड़ा है उतना ही नीचे की तरफ छोड़ना है, क्योंकि यहाँ पर हमारे स्लिट की सिलाई मार्जिन होगी। अब हम इसका कटिंग कर देंगे। तो जैसा मार्किंग किया है बिल्कुल सेम तरीके से वैसा ही कटिंग करना है। अब कटिंग करते समय जो बाहर की तरफ से Armhole है पीछे का, उसी के अकॉर्डिंग मैंने कटिंग किया है। अब यहाँ शोल्डर और Armhole की तरफ थोड़ा फोकस करेंगे। तो ये देखिए, ये बाहर की तरफ से मैंने कटिंग किया है, ऊपर का कटिंग अभी मैंने नहीं किया है। जो तिरछे में लाइन बनाई थी उसी के अकॉर्डिंग कटिंग कर दिया, और पीछे का गला भी मैं कटिंग करूँगी। अब यहाँ पर देखो आगे का जो गला है वो डायरेक्टली आप कपड़े के ऊपर मत कटिंग कीजिएगा अगर आपका डिज़ाइनर नेक है। तो यहाँ पर मेरा राउंड शेप है इसलिए मैं कुर्ती के ऊपर ही कटिंग करूँगी। तो वो कटिंग करने से पहले अंदर की तरफ जो ये पीछे का पल्ला है उसको मैं नीचे की तरफ रखूँगी और फिर ये फ्रंट यानी आगे का पल्ला फिर से ठीक कर दूँगी। और यहाँ पर जो अंदर की तरफ से शेप है फ्रंट Armhole का यानी आगे के मुड्ढे का, वो मैं कट कर दूँगी। उसके बाद ऊपर की तरफ भी हमारा शोल्डर लाइन नीचे की तरफ है, उसे भी मैंने कट किया और फिर मैंने गले का कटिंग किया। अगर आपका डिज़ाइनर नेक है तो आप बुकरम के ऊपर कटिंग कीजिएगा, डायरेक्ट कपड़े के ऊपर गले का कटिंग करने की ज़रूरत नहीं है। अब फ्रंट और बैक दोनों पल्ले हमारे कटिंग हो चुके हैं। अब पीछे का पल्ला यानी बैक पैटर्न आधा इंच हमने चढ़ाकर काटा है, तो इसका भी मैं आपको पूरा डिटेल में बताऊंगी। अब हम स्लीव्स कटिंग करेंगे। सबसे पहले कपड़े का आपको इस तरह से खींच कर देखना है। तो यहाँ पर मेरा ये कपड़ा खींच रहा है, तो जिस ओर कपड़ा खींच रहा है उसी ओर मैं कपड़े का फोल्ड करूंगी और मेरी जो स्लीव्स की लंबाई है वो इस तरफ डलेगी। अगर आपका चौड़ाई में यहाँ पर कपड़ा बैठ नहीं रहा है तो आप इस तरीके से फोल्ड करके यहाँ पर स्लीव की लंबाई डाल सकते हो।
तो मेरे यहाँ पर चौड़ाई बैठ रही है, इसलिए मैंने इसको ऐसे ही फोल्ड किया। अब यहाँ पर नाप कितना डालना है देखो, जितना आपने Armhole की लंबाई डाली थी, फ्रंट Armhole की लंबाई, जैसे कि मैंने डाली थी साढ़े सात इंच पर, तो उतना ही मार्क हमें यहाँ पर करना है साढ़े सात इंच पर। और ये जो फॉर्मूला है ये बहुत परफेक्टली काम करता है। अब इसके बाहर डेढ़ इंच हमारा सिलाई मार्जिन रहेगा। अब यहाँ पर मैं कैप हाइट ले रही हूँ चार इंच। यहाँ पर मैं थ्री फोर स्लीव्स बना रही हूँ, तो मैंने चार इंच पर कैप हाइट का मार्किंग किया। और फिर मैंने यहाँ पर बैक साइड का शेप दे दिया जो कि चढ़ा कर रहता है, और अब मैं दे रही हूँ फ्रंट साइड का शेप जो अंदर की तरफ से रहता है। अब यहाँ पर देखिए हमारा Armhole राउंड था सत्रह इंच, उसका आधा होता है साढ़े आठ इंच, तो ये बराबर से साढ़े आठ इंच आ रहा है, मतलब हमारी स्लीव जो है वो एकदम परफेक्टली आ गई है। अब स्लीव्स की लंबाई सत्रह इंच रखी है और डेढ़ इंच सिलाई मार्जिन का लिया है, तो साढ़े अठारह इंच हो गया। नीचे की तरफ पाँच इंच मैंने गोलाई दे दी हमारी बाजू की, बाहर की तरफ डेढ़ इंच सिलाई मार्जिन रखा और ये सारे पॉइंट्स हम एक दूसरे को जोड़ देंगे। तो इस तरीके से हमारे यहाँ पर स्लीव्स का ड्राफ्टिंग हो गया। अब हम इसको कटिंग कर देंगे। यहाँ पर एक सेंटर नॉच, उसके बाद इसको हम खोल देंगे और खोलने के बाद ये देखिए, ये जो अंदर की साइड से हमने शेप दिया है ये फ्रंट साइड में जॉइंट होता है, तो इसे भी मैंने कट कर दिया। अब स्लीव्स का कटिंग हो गया। अब इसे जोड़ना कैसे मैं आपको बताती हूँ। अब आपके कुछ डाउट्स मुझे क्लियर करने हैं, इसीलिए मैं यहाँ पर गला जोड़ने से पहले शोल्डर्स जोड़कर ले रही हूँ, क्योंकि मुझे आगे की प्रोसेस आपको दिखानी है, कुछ डाउट्स क्लियर करने हैं। लेकिन आपको पहले कुर्ती का दोनों गला जोड़कर फिर शोल्डर्स जोड़ने होंगे। अब मैं यहाँ पर लूँगी स्लीव्स, तो एक स्लीव मैं आपको जोड़कर दिखाऊंगी। तो ये देखिए, ये अंदर से जो शेप है वो फ्रंट में जुड़ेगा और जो बाहर से शेप है ये बैक साइड में यानी पीछे के पल्ले में जुड़ेगा। और ये है सेंटर नॉच। तो फिर से एक बार दिखाती हूँ, ये स्लीव को मैंने बीच में एकदम फोल्ड किया है बराबर से, और यहाँ पर मैंने एक सेंटर नॉच दिया था, फिर भी मैं यहाँ पर एक मार्किंग करूँगी। अब ये हो गया सेंटर मार्किंग। अब सेंटर मार्किंग हमें जहाँ पर हमारी शोल्डर की सिलाई होती है वहीं पर आना चाहिए। तो ये देखिए इस तरीके से, और यहीं से हमारी स्लीव्स को, स्लीव को हमें जोड़ना है। अब मैं यहाँ पर हाथ से टाका लगाकर इसीलिए दिखा रही हूँ क्योंकि मुझे ये बाद में सिलाई निकाल देनी है, क्योंकि मैंने अभी कुर्ती का गला नहीं जोड़ा है। तो आप यहाँ पर गला जोड़ने के बाद, कुर्ती के गले जोड़ने के बाद मशीन के ऊपर सेंटर से शुरू करके स्लीव्स को जोड़ दीजिएगा। तो सेंटर से अगर हम स्लीव जोड़ेंगे तो इसका फ़ायदा ये रहता है कि एक तो ये फिटिंग में बहुत अच्छे से आती है, और अगर गलती से स्लीव कम या ज़्यादा भी हो रही हो तो दोनों साइड में इक्वल बढ़ती है, मतलब किसी एक साइड में ज़्यादा किसी एक साइड में कम, ऐसा नहीं होता। तो देखिए ये स्लीव हमारी दोनों साइड से बराबर बैठ गई। अब मैं एक ही साइड की स्लीव आपको यहाँ पर जोड़कर दिखा रही हूँ क्योंकि मुझे बस इसे जोड़ना कैसे, फिटिंग कैसे करना है वो बताना है। तो ये देखिए यहाँ पर स्लीव का आपको फिनिशिंग करके लेना है मोरी का। उसके बाद जब इसकी फिटिंग होती है तो ये दोनों सिलाई जो है वो बराबर से यहाँ पर मिलनी चाहिए और यहाँ पर आपको फिटिंग करना है। तो ये डाउट मुझे क्लियर करना था कि आप बोलोगे कि पिछला हिस्सा आपने बढ़ाकर काटा है Armhole का तो ये फिटिंग कैसी होगी, तो इसकी फिटिंग एकदम बराबर से होगी। अब शोल्डर के और जो हमने पिछला Armhole यानी बैक साइड का Armhole जो चढ़ा के काटा था वो देखिए वो इस तरह से आगे की तरफ क्वार्टर इंच आ जाएगा। ये देखिए इस तरीके से। तो ये भले अभी ये लग रहा है कि आगे की तरफ झुका है, लेकिन एक्चुअल में जब आप इसको पहनते हो तो ये एकदम बराबर से शोल्डर के ऊपर ही सिलाई आती है, आगे की तरफ झुका हुआ नज़र नहीं आता। ऐसा इसलिए होता है क्योंकि हमारा बैक बैक साइड जो होता है वो अगर आप ऑब्जर्व करोगे तो वो चढ़ा हुआ रहता है, तो इसीलिए हम बैक पैटर्न ऐसा चढ़ाकर काटते हैं जो कि पहनने के बाद बिल्कुल भी ऐसा नहीं लगता। ये एकदम सेंटर में सिलाई बैठ जाती है, शोल्डर के ऊपर बराबर से बैठ जाती है। तो ये इस तरह से आएगा। तो बस मुझे यही डाउट्स क्लियर करने थे। अब बाकी कुर्ती स्टिचिंग का फॉर्मूला सेम रहेगा। तो आज का ये kurti cutting का वीडियो यहीं पर ख़त्म होता है। इस वीडियो से लेके आपके मन में कोई भी डाउट्स है तो मुझे कमेंट करके ज़रूर पूछना। वीडियो आपको कैसा लगा ये भी मुझे ज़रूर बताना। और वीडियो अगर आपको अच्छा लगा है तो इसे लाइक ज़रूर करना, क्योंकि आपके लाइक करने से मुझे और वीडियोस बनाने का मोटिवेशन मिलता है। और वीडियो को शेयर ज़रूर करना। मिलते हैं हमारे अगले वीडियो में ऐसे ही इंटरेस्टिंग टॉपिक के साथ। तब तक अपना ख्याल रखना। Bye bye.